नमस्कार दर्शकों, मैं आर एस अग्निहोत्री आप सबका स्वागत करता हूं। दर्शकों, आज हम बात करेंगे तुला राशिफल मई 2022 के बारे में। मई का महीना तुला राशि वालों के लिए कैसा रहेगा, कौन-कौन से ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा, ग्रहों के राशि परिवर्तन से कौन से क्षेत्रों में क्या बदलाव देखने को मिलेगा, हम बात करेंगे आपके संपूर्ण क्षेत्रों के बारे में। जैसे मई के महीने में आपका स्वास्थ्य, धन, कुटुंब, परिवार, नौकरी, व्यापार, व्यवसाय, शिक्षा, संतान, प्रेम विवाह, वैवाहिक जीवन, विवाह का योग, भाग्य, किस्मत, कंपटीशन, सभी के बारे में हम विस्तार से चर्चा करेंगे। तो आइए जानते हैं। यह फलादेश चंद्र कुंडली पर आधारित है, चंद्र राशि पर आधारित है। नाम राशि के आधार पर भी आप जान सकते हैं कि आपके लिए मई का महीना कैसा रहने वाला है। तो आइए सबसे पहले हम बात करेंगे ग्रहों के राशि परिवर्तन के बारे में। मई के महीने में तीन ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा। पहला सूर्य, सूर्य का राशि परिवर्तन 15 तारीख को होगा, 15 मई को वृषभ राशि में गोचर करेंगे। मंगल 17 मई को मीन राशि में गोचर करेंगे और शुक्र 23 मई को मेष राशि में गोचर करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे राशि के स्वामी के बारे में। राशि तुला राशि और जिसके स्वामी होते हैं शुक्र, शुक्र का गोचर सप्तम भाव में होगा। सप्तम भाव में 23 तारीख से होगा, लेकिन 23 तारीख के पहले शुक्र जो है छठे भाव में गोचर करेंगे। ऐसे में थोड़ा स्वास्थ्य पर आपको विशेष ध्यान देने की जरूरत है। कॉन्फिडेंस थोड़ा सा आपका लो हो सकता है, लेकिन यहां पर और विशेष कोई समस्या नहीं है। धन के मालिक मंगल हैं और मंगल का गोचर आपके पंचम भाव में 17 तारीख तक रहेगा, जो कि बहुत अच्छा माना जाएगा। और उसके बाद जो है छठे भाव में मंगल का गोचर होगा 17 मई के बाद। तो ऐसे में और अच्छी स्थितियों को यहाँ पर मंगल बना देता है। मंगल धन देने का काम करेगा, ऋणों को समाप्त करने का काम करेगा, शत्रुओं को समाप्त करने का काम करेगा और कुटुंब परिवार में मतभेद को दूर करने का काम करेगा। तो मंगल का जो गोचर है छठे भाव में काफी अच्छा माना जाता है, बहुत अच्छी स्थिति यहाँ पर रहने वाली है। तृतीय भाव के स्वामी होते हैं गुरु और गुरु का गोचर छठे भाव में हो रहा है, स्वराशि के गुरु हैं। मेहनत आप जितनी करेंगे आपको सफलता जरूर मिलेगी, कंपटीशन में सफलता मिलेगी, मामा और मौसी के साथ संबंधों में कहीं ना कहीं मधुरता देखने को मिलेगी और कई सारे लाभ यहाँ पर देखने को मिलेगा। बात करें शनि के बारे में, जो कि चौथे भाव के मालिक है और पांचवें भाव के मालिक है।
और पांचवें भाव में बैठे केंद्र त्रिकोण राजयोग बना करके, तो ये काफी अच्छी स्थिति है। शिक्षा, संतान, प्रेम विवाह में सफलता दिलाने का काम करेंगे, लेकिन वैवाहिक जीवन को खराब करने का काम करेंगे और आय में कहीं न कहीं रुकावट भी पैदा करेंगे, इसलिए थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान देने की जरूरत है। बात करें आपके छठे भाव के मालिक के बारे में, यहाँ के मालिक गुरु हैं और अपने ही भाव में बैठे हैं, इस कारण से कंपटीशन में सफलता तो देंगे ही देंगे। यदि आप ऋण लेकर कोई कार्य करना चाहते हैं तो भी आपको बेहतर रिजल्ट देखने को मिलेगा। वैवाहिक जीवन के स्वामी मंगल है और छठे भाव में गोचर करने वाले हैं, तो ऐसे में जो है प्रेम विवाह के योग बनेंगे, क्योंकि 17 तारीख तक जो है मंगल आपके पंचम भाव में गोचर करेंगे, उसके बाद छठे भाव में गोचर करेंगे, तो प्रेम विवाह आप कर सकते हैं। वैसे भी यहाँ पर राहु और शुक्र की युति जो है प्रेम विवाह के लिए बेहद अच्छी मानी जाती है, लेकिन वैवाहिक जीवन के लिए अच्छी स्थिति यहाँ पर नहीं है। विवाह में कहीं न कहीं दिक्कत, परेशानियों का सामना करना पड़ेगा और दाम्पत्य जीवन को भी कहीं न कहीं राहु यहाँ पर स्थितियों को खराब करने का काम करेगा, तो यहाँ पर कंप्रोमाइज करके आपको चलना होगा, तभी लाभ मिलेगा। बात करें अष्टम भाव के मालिक के बारे में, तो अष्टम के मालिक शुक्र है, क्योंकि यहाँ पर 2 नंबर है। वृषभ राशि जिसके स्वामी शुक्र सप्तम भाव में बैठे हुए हैं और यहाँ पर सूर्य और बुध, बुध आदित्य योग बना करके यहाँ पर बैठे हैं। तो यहाँ पर यदि स्थिति देखें तो कोई खास स्थिति यहाँ पर नहीं है। ससुराल के पक्ष से संबंध जो है थोड़ा मधुर बना करके रखें, धन की आपको प्राप्ति होगी। भाग्य के मालिक बुध हैं और छठे भाव में गोचर करेंगे तो भाग्य में थोड़ा रुकावट पैदा करेंगे, इसलिए थोड़ा सा आप अपने कर्मों पर ध्यान दें। यहाँ पर यदि हम बात करें आपके कैरियर के भाले भाव में, तो कैरियर के भाव में गुरु की दृष्टि रहेगी, पंचम दृष्टि गुरु की रहेगी। गुरु यहाँ पर जो है कैरियर को मजबूत करने का काम करेंगे, नौकरी, व्यापार, व्यवसाय की स्थिति को ठीक करने का काम करेंगे, तो यहाँ पर स्थिति ठीक ठाक रहने वाली है। सूर्य आपके लाभ भाव के मालिक है और गोचर करेंगे अष्टम भाव में, थोड़ा ज़्यादा मेहनत करना होगा, संघर्ष करना होगा, तब आपको लाभ मिल पाएगा। क्योंकि बुध जो है बारहवें भाव के भी मालिक है और विपरीत परिवर्तन राजयोग में है, तो धन की प्राप्ति आपको होती रहेगी, लेकिन जो है थोड़ा मेहनत मई के महीने में आपको ज़्यादा करना होगा। स्वास्थ्य पर भी थोड़ा सा विशेष ध्यान देने की जरूरत रहेगी। कुल मिलाकर के यदि हम बात करें तो तुला राशि वालों के लिए काफ़ी कुछ सावधानी रखने की भी जरूरत है और कुछ आपको लाभ भी मिल सकते हैं। तो दर्शकों, आज बस इतना ही। धन्यवाद।